Hello friends, welcome to my channel craftingalishajain20। मैं हूं अलीशा और आज लाई हूं आपके लिए एक multi purpose organiser. तो ये कुछ इस प्रकार से आप इसे देख सकते हैं, कितना ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। आप इसे बहुत ही ज़्यादा इजीली बना सकते हैं। मैं मेजरमेंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से मेजरमेंट्स देख सकते हैं। अगर आपको मेजरमेंट्स के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम होती हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक क्विल्टेड पीस लिया है जिसका मेजरमेंट होगा 10 बाय 9 इंचेस। ये ऐसे हमें दो क्विल्टेड पीसेस का ज़रूरत है। ये एक हुआ हमारा फ्रंट पीस और ये हुआ हमारा बैक पीस। ये फ्रंट पीस पे मैंने एक डिज़ाइन बनाया हुआ है। देखिए मेरे पास फ्रिल पड़ा था तो मैंने तीन फ्रिल, अ, मिडल में, ऊपर में और नीचे में लगा दिया। अब इसके बाद हमें यहाँ पर थ्री क्विल्टेड पीसेस चाहिए होंगे सेम मेजरमेंट के साथ। तो इनका भी मेजरमेंट मैंने यहाँ पर 9 बाय 10 इंचेस रखा है। ये साइड पीसेस हैं, यानी कि ये चारों साइड्स में लगेंगे। अ, ये तीन पीसेस हैं और जो फोर्थ वाला पीस है वो थोड़ा बड़ा लेना है आपको। इसका मेजरमेंट मैंने ल-, रखा है 9 बाय 11.5 इंचेस। तो इसके नीचे मैंने ऑलरेडी प्लेन पीसेस को स्टिक किया हुआ है। तो अब हम इन तीन पीसेस में से ये दो पीसेस लेंगे और इसके बाद इसको ऐसे करके हम रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। ये देखिए सिलाई लग चुकी है। अब हम इसको सीधा करेंगे। अब इसको उल्टा करके यहाँ से हम इसके ऊपर एक प्लेन पीस ले लेंगे। कोई भी 1.5 इंचेस का मेरा प्लेन पीस है, इसको मैंने इसके ऊपर रखा। इसके बाद यहाँ से मैंने इसको फोल्ड किया और इसके ऊपर सिलाई लगा दूंगी मैं। यहाँ से भी फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देना है इसके ऊपर। अब ये देखिए सिलाई लग चुका है। अब इसके बाद हम इसको ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिल देंगे। नॉर्मली यहाँ पर सिलाई लगा दीजिए। अब ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दिया। अब ये हमारा कुछ ऐसा दिखेगा। चाहे तो इसको दबाकर ऐसे करके सिल दीजिए। अब इसके बाद हम यहाँ पर एक और पीस जोड़ेंगे। तो ये मेरा थर्ड वाला पीस है, इसको मैं इसके ऑपोजिट रखूँगी और उसके बाद इसके ऊपर सिलाई लगा दूँगी। अब मैंने सेम तरीके से यहाँ पर भी लेस लगा दिया है।
देखिए मेरा तीनों एकदम रेडी है। अब इसके बाद हम ये ज़िप लेते हैं। तो ज़िप हमें इसी के मेज़रमेंट का चाहिए, तो ज़िप को हम इसके ऊपर ऐसे करके रखेंगे उल्टा और सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। तो जितना ज़िप हमें लगेगा हम उतना रखेंगे, बाकी का हम एक्स्ट्रा ज़िप को कट कर देंगे। तो ये देखिए मैंने ज़िप के ऊपर सिलाई लगा दिया। अब हम इसको सीधा करके इसके ऊपर प्रेस स्टिच दे देंगे, यानी कि दाब सिलाई दे देंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर दाब सिलाई दे दिया। अब इसके बाद हम इसमें रनर डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो रनर डाल दिए। अब इसके बाद हम अपना ये वाला पीस लेंगे जो कि 11.5 इंचेस का था। अब हम इसको इसके साथ जोड़ेंगे। तो इसको इसके ऑपोजिट रखना है और इसके बाद इसके ऊपर सिलाई लगा देना है। तो ये देखिए कुछ ऐसा दिख रहा है और यहाँ पर अब हम लेस चिपका देंगे। उसके बाद यहाँ पर हम इसको ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए हमारा बॉक्स बनके एकदम रेडी है। मैंने चारों तरफ यहाँ पर लेस लगा दिया है। ये कुछ ऐसा दिख रहा है। अब इसके बाद हम अपना ये वाला पीस लेंगे और इन चारों कोनों से इन चारों कोनों को मिलाकर जोड़ेंगे। इसको ऐसे करके मिलाना है, मिलाते मिलाते हमें जोड़ना है। लाइक मैं यहाँ पर क्लिप्स यूज़ कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से अटैच हो जाए। अब आपको इसके ऊपर सिलाई लगा देना है। तो ये देखिए मेरा सिलाई यहाँ पर लग गया और ये मेरा बॉक्स रेडी है। अब इसके बाद हम इसका ऊपर वाला कवर सिलेंगे। तो कवर को हम ऐसे करके रख के इसके ऊपर सिलाई कर देंगे। यहाँ से पहले ऐसे करके सिलेंगे, उसके बाद इसको पूरा हम सिल देंगे। तो ये देखिए कुछ ऐसा दिख रहा है सिलने के बाद। तो ये देखिए हमारा बॉक्स रेडी हो चुका है। अब इसके बाद हम इसके ऊपर कोर अटैच करेंगे। तो कोर यहाँ पर मैंने ऑरेंज कलर की लगाई है, येलो कलर की भी लग सकती थी। मैंने थोड़ा सा अलग सोच के यहाँ पर ऑरेंज कलर और येलो कलर का मिक्सचर लगाया है। जैसे कि येलो कलर की मैंने ज़िप लगा दी और ऑरेंज कलर की कोर अटैच कर दी। ये देखिए बीच से ये कुछ ऐसा दिख रहा है।
इसको आप आराम से खोल कर आप इसमें अपना कोई भी सामान रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने बेल्ट लिया है, यानी कि इसका हैंडल्स। तो हैंडल्स का जो मेजरमेंट है वो होगा 25 इंचेस होगा। तो अगर आपके पास ये रेडीमेड हैंडल या कोर नहीं है तो आप बाज़ार का, की बजाय घर में बनाकर भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने हैंडल अटैच कर दिया और ये कुछ ऐसा दिख रहा है। ये मैंने सिंपली हैंडल अटैच किया है। ये देखिए यहाँ से ऐसे करके अटैच किया है। यहाँ पर एक क्रॉस बना दिया है मैंने, यहाँ पर भी ऐसे करके ही अटैच किया है। तो आप इस बॉक्स में कुछ भी अपना डालकर सामान रख सकते हैं, जैसे कि बच्चों के खिलौने होते हैं वो भी हम रख सकते हैं, बच्चों के छोटे कपड़े भी रख सकते हैं, नहीं तो नहीं तो इसके अंदर हम टी शर्ट्स डाल के भी रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने अपने जो सिलने वाले कपड़े होते हैं वो डाल कर रखे हैं, तो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ इसे खोल कर। तो ये देखिए मेरे सिलने वाले जितने भी कपड़े हैं वो इसके अंदर मैंने रखे हुए हैं। आप इसमें और भी सामान डाल सकते हैं, जैसे कि इसको एज अ लंच बैग भी हम यूज़ कर सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है फ्रेंड्स और आप इसे इजीली बना सकते हैं घर पर। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये बैग कैसा लगा। फिर मिलती हूँ मैं आपको अगले अपने वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care and thanks for watching my videos.